हलो और वेलकम फ्रेंट्स आज की ये वीडियो टैली प्राइम की है और टैली प्राइम में हम मिंटेन बैलेंस बिल बाइ बिल अगर हम इस आप्षिन को ओफ रखते हैं तो क्या इफेक्ट पड़ेगा आईए इसी के बारे में समझेंगे तो सबसे पहले टैली प्राइम को ओपन कर लेते हैं यह हमारा टैली प्राइम है और यह कंपणी बनी होई यह आप देख सकते हैं यहां पर हम चलते हैं purchase voucher में entry pass करते हैं, ठीक है, हमने अभी कोई भी cash receive नहीं कराया है, तो यहां पर purchase voucher में जाते हैं और कुछ purchasing करते हैं, ठीक है, तो यहां से कोई creditor party हम ले लेते हैं, तो यहां पर यह रामू करके creditor party है, हम इसी को ले लेते हैं और interface करते हैं, interface करते हैं, interface करते हैं और यहां पर purchase account का laser लगा लेते हैं ठीक है अब यहां से alt c करके हम कोई भी stock item बना सकते हैं like मैं यहां पर कर देता हूँ led monitor यह एक stock item मैं बना रहा हूँ led monitor करके और enterprise करता हूँ enterprise करता हूँ और फिर enterprise करके यहाँ पे nos कर देते हैं enterprise करके इसको करा लेते हैं accept यह होगी आप यहाँ पर quantity 5 है एक की कीमत 18,000 रुपए है तो यहाँ पे मैंने कर दिया ठीक है अगर इसमें gst हमने enable किया है तो यहाँ पे gst भी लगा सकते हैं जैसा कि आप देखी सकते हैं मैंने enable किया है gst option को तो c gst s gst भी लगा दिया हमने control ए प्रेस करके इसको accept करा दिया आप यहाँ से बाहर आते हैं यह अगर हमें report देखनी है तो यहाँ से जाके देख सकते हैं और print कराना है तो alt p प्रेस करके इसको हम print भी करा सकते हैं इसका preview मैं आपको दिखा देता हूँ ठीक है यह इसका preview है आप देख सकते हैं अब हमें करना क्या है यहाँ पर यह जो हमने purchasing की इसके लिए हमें payment करना है तो payment के लिए हमें 5 प्रेस करके payment voucher में प्रेस करके और फिर payment voucher में आ जाते हैं अभी हम single entry mode में हैं हम चाहे तो ऐसे भी entry pass कर सकते हैं लेकिन हमें अगर double entry mode में जाना है तो यहां से control के साथ edge press करना होगा mode को change करने के लिए तो हम इसे double entry mode में ले ले लेते हैं और debit credit वाला option भी हमें चालू करना है जो कि चालू नहीं या भी फिलहाल में आप देख सकते हैं ठीक है तो debit credit option किस तरीके से चालू होगा वो समझ लेते हैं आपको keyboard से F12 key press करनी है और यहां पर आपको मिल जाता है use debit credit instead of to oblique buy तो बस इसको yes कर दीजिए और आपका debit credit option भी चालू हो जाएगा तो यहां पर debit आ रहा है debit हम किसको करें करेंगे हमने जो party ली थी उसको हम debit कर देते हैं यहां पर यहां पर यहां पर यहां से बाहर आ जाते हैं गेट्वे अफ टैली पर आ करके यहां से हम प्रेस करते हैं F11 key F11 press किया हमने और यहां पर देख सकते हैं maintain accounts और यहां पर देखिए maintain bill wise entry अगर इसको आप no कर देते हैं control A कर देते हैं आप पेमेंट करने जाएंगे तो यहां पर देखेंगे कि क्या effect पड़ता है तो यहां पर जैसे ही मैंने किया तो यहां पर maintain balance bill by bill नहीं आएगा आपका यह दिखिए यहां पर मैं कर देता हूं और enter जैसे ही प्रेस करेंगे तो कोई आपके उस तरह का नया window खुल करके नहीं आएगा जो अभी आ रहा था ठीक है तो adjustment entry करने में आपको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होगी इसी लिए maintain balance bill by bill इस वाले option को मैं yes करवाता हूं ताकि adjustment entry बहुत आसानी से हो सके अब देखिए इसको मैं फिर यहां से एफिलेवन की प्रेस करके और इसको on कर देता हूं तो यह कर दिया एफिलेवन और यहां पर देख सकते हैं यह yes कर दिया मैंने control एकर दिया अब यहां से वी प्रेस करके आ गए और फिर यहां पर जैसे ही आते हैं तो यह creator party का laser लगा लिया और यहां पर 99,332 उर्पे कर दे करता हूं और interface करते हैं अब देखिए जैसे ही मैंने interface किया तो यहां पर चारो adjustment entries आपको दिखाई पढ़ेंगे advance है against reference है new reference है और on account है आप अपने जरुरत के हिसाब से इन चारों का प्रयोग कर सकते हैं इसका यही फायदा है कि आप adjustment entry कर पाएंगे ठीक है अब जैसे माल ल आप cash कर दीजिए आपका काम हो जाएगा हाला कि आपके पास cash नहीं है जिसके चलते cash negative में जा रहा है लेकिन फिर हम इसको बाद में देखेंगे अभी हमारी जरुरत adjustment entry को लेकर के है तो इसको हम accept करा लेते हैं ठीक है तो इस तरीके से इसका यह फायदा है I hope की बात समझ मे आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगए तो share करें thank you for watching this video